Kaspersky antivirus software के अंदर Files और फोल्डर न्यू फ़ाइल इंस्टॉलेशन करने के लिए विंडोज़ के अंदर वो फोल्डर को और सेटअप फाइल को एक्सक्लूड करना पड़ता है। वो आज हम इस सॉफ्टवेयर में बताएंगे। ये मैंने Kaspersky के आइकन के ऊपर क्लिक कर दिया। यहाँ पर ये सेटिंग बटन है, उसके ऊपर मैंने क्लिक कर दिया। यहाँ पर आप देख पाओगे काफ़ी सारे सेटिंग्स के ऑप्शंस है। वो ऑप्शन के अंदर हमको सिक्योरिटी सेटिंग्स के अंदर चले जाना है। उसको आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो एकदम नीचे आएगा exclusion of files and folders. यहाँ पे काफ़ी सारे उसके रूल्स है जो आपको एक्सक्लूज, किस एक्शन को एक्सक्लूड करना है उसके ऊपर है। यहाँ पर मैनेज एक्सक्लूजन करके एक बटन है, ये देखिए हाथ का सिंबल है, वहाँ क्लिक करने से ये ऐड का बटन आएगा। यहाँ ऐड न्यू एक्सक्लूजन करना है तो ये आपको my computer में ले जाएगा। हमको जो भी फोल्डर के अंदर हमारा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है, जैसे ये वीडियो में मैं दिखा रहा हूँ ज्वेल टेक प्रिंटिंग सॉफ्टवेयर मुझे इंस्टॉल करना है, तो वो फोल्डर मैंने डी ड्राइव में क्रिएट करके रखा हुआ है पहले, उसको मैंने सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पर ये कंपोनेंट के अंदर ऑल कंपोनेंट ले लेना है और फिर यहाँ पर ऐड का बटन प्रेस कर देना है। उसके बाद ये ओके का बटन दबा दीजिए और ये सेव कर दीजिए। तो इस तरीके से यहाँ पर ये नोटिफिकेशन बार बार नहीं आए उसके लिए आप यहाँ पर ये फाइव मिनट की जगह पर ये थर्टी मिनट्स भी कर सकते हैं। ये फिर से नोटिफिकेशन आएगा नहीं, do not prompt me again. यहाँ पर आप कंफर्म दबा दीजिए, बस ये सेटिंग हो गया। तो यही है Kaspersky का सेटिंग। अब ये फोल्डर के अंदर मैं मेरी जो भी इंस्टॉल करने की फाइलें हैं वो सेटअप फाइल में ये फोल्डर के अंदर मैन्युअली रख दूंगा तो मेरा सेटअप चल जाएगा। Thank you very much.